Hey guys, what is up? और यहां पे हमारे पास है Potronik Soundrum 1 और बाई यहां पे करने वाला है Unboxing Detail Review और हाँ यहां पे एक जो इसका यूनिक फीचर है वो अभी से मैं आपके साथ शेर करना चाहता हूं कि यह आता है Inbuilt FM के साथ और बाई FM की जो connectivity है वो काफी strong है तो guys देखेंगे वीडियो में क है खास और यूनिक है और हाँ ऐसे ही और देखने के लिए हमारे जाल को सब्सक्राइब किजिए और नोटिफिकेश जरबागे बेल आइकन वो प्रेस करना मत भूले तो प्रजा ही है वेलकम को आप चैनल एटेक एंड लेट स्टार्ट इस वीडियो तो दोस्तों इसका जो लांचिंग प्राइज वो है 1399 रूपीज और यहां पे आपके लिए और एक स्पेशल कूपन कोड जो है वो मिल जागए वीडियो डिस्क्रिप्सेन में नीचे तो वहां से आप और भी यहां पे डिसकाउंटेड रेट में इसे पर्चेस कर सकते हो तो यह है साउंड ड्रम और कुछ इस तरीके से पैकिंग में हमें यह मिल जाता है तो बॉक्स को यहां पे कट करके ओपन कर देते हैं और सबसे पहले जो है वो मिलता है हमें टाइप से चार्जिंग पोर्ट इंस्ट्रक्शन मैनुएल एंड वारंटी कार्ड तो उसको भी यहां पे रख देते हैं स उसको भी यहां पे निकाल देते हैं यहां पे sound effect के लिए नीचे भी जो speaker की grill है वो यहां पे आपको provide कर दी गई है और specification जो है वो भी थोड़े बहुत यहां पे mention किये गए है तो इतना आपको मिल जागा from the unboxing अगर बात करें guys build quality की तो black matte finish आता है बहाए काफी super लगता है यह यहां पे आप controls जो है वो integrator मिल जाते है जहांसे आप power on off कर सकते हो LED indicator मिलता है volume control and play and pause control और जैसे आप यहां पे power button को one more time प्रेस करते हो तो यह चला जाता है FM mode में नीचे थोड़े बहुत specification battery specification वो सब यहां पे मिल जाते है और यहां पे एक port है जहां पे आप USB पेंडर को insert कर सकते हो छोटा सा जो हो ले वो है quick reset button and type C charging port है input याने की charging के लिए तो बाई build quality look जो है एकदम सही वाला आपको यहां पे मिलता है अगर बात करें wait की तो इसका जो wait है वो यहां पे approach to 40 gram मिलता है one more thing यह आता है IPX5 waterproof rating के साथ तो हलकी फूल की बारिस में या तो फिर swing pool के आसप बात करें तो यहां पर आपको true wireless feature मिलता है यानि कि अगर आपके पास दो sound drum one है तो आप यहां पर दोनों को यहां पर connect कर सकते हैं और stereo effect आपको मिलेगा अगर बात करें यहां पर connection की first time कैसे connect करना है तो काफी easy है सबसे पहले ही से आपको करना है power on और यहां पर यहां पर ज दिखाएगा sound drum one उसके उपर tap करना है that's it यह connect हो जाएगा आपके mobile से जो काफी easy है one more thing यहां पर आपको battery percentage कितना है वो भी देखने को मिलता है और यहां पर contact sharing भी allow कर सकते हो अगर बात कर यहां पर controls को लेकि तो काफी easy है यहां पर आपको play and pause करने के लिए एक ही button मिलता है जहां से आप play and pause कर सकते हो volume control जो है वो भी आप कर सकते हो जो minus plus button है उसको यहां पर single type tap करोगे तो जो वीडियो है या तो फिर song है वो हो जाएगा next या तो फिर previous अगर long press करके रखते हो तो यहां पर यह volume जो है उसको यह control कर देता है तो काफी अच्छी बात है अगर बात कर यहां पर सबसे unique feature की तो वो है inbuilt FM और यहां पर जो connectivity है वाई एकदम ही strong है काफी मज़ेदार है और यहां पर भी आप volume को control कर सकते हो आटो scan करने के लिए यहां पर जो play button है उसको आपको यहां पर trace करके रखना है उसके बाद आप plus and minus button से station को change कर सकते हो अगर बात कर यहां charging को लेके तो भाई यहां पर आपको dedicated port एक दिया गया है जहां पर आपको USB input मिलता है यानि pen drive और यहां पर आपको type C input भी मिल जाता है जैसे आप charging में लगाओगे red light यहां पर blink करेगी अगर बात करें यहां पर battery life की तो 8-10 hours continuous मिलती है 100% volume में लेकिन मेरे जैसे 80% के उपर ज मिल जाता है जो काफी सही है यह price के हिसाब से one more thing यहां पर आप call receive कर सकते हो जो काफी अच्छी बात लगी मुझे और यहां पर आपको dedicated mic मिल जाता है तो काफी crystal clear आवाज जो है वो जाता है सामने वाले के पास अगर outdoor condition में यहां पर आप Bluetooth speaker का use करोगे तो इतना अच्छा result नहीं मिलता है जितना indoor condition में मिलता है तो of course आप इससे यहां पर जो call है उसको attend कर सकते हो और easily आप यहां पर बात भी कर सकते हो तो दोस्तों सबसे base result के लिए यहां पर जो music का जो play है आप उसे सुने आपके earphones में या तो फिर headphones के अंदर तो आपको यहां पर base effect कैसा है वो भ दोस्तों जो बेज है वो काफी सही है और 100% volume रखते है तो भी यहां पर base या तो फिर साउंड डिस्टोर नहीं होता है आपको magnetic type charging case मिलता है तो आप ensure रोजे यह fallout नहीं करेगा from the charging case अगर बात करें earphones के look की तो typical earphones type है और थोड़ा सा मुझे यहां पर extra long लगा तो दोस्तों यहां पर जो वोकल्स का result जो है वो निकल के जो आता है वो काफी crystal clear है यानि आप इसे definitely movie के लिए या तो फिर youtube के वीडियो के लिए भी यहां पर use कर सकते हो और आपको clear जो sound है वो यहां पर सुना ही देगा झाट साइब झाट साइब तो दोस्तों अगर फारें लिए यहां पर बात करें प्रोज एन कौन्स को लेके तो सबसे पहले बात करें प्रोज को लेके तो जो सबसे सही लगा वो है inbuilt FM और FM की जो connectivity है वो काफी strong है इंडोर कंडिशन में भी काफी बढ़िया यहां पर आपको FM का result मिल जाता है सेकंड बात करें गाइस तो यहां पर जो sound quality है वो काफी loud and clear है और outdoor condition हो या indoor condition हो आपको जो base effect है वो यहां पर fill होगा थर्ड point की बात करें गाइस तो यहां पर आपको continuous battery backup जो है वो 10-12 hours का मिल जाता है जो एकदम सही लगा मुझे यह price के हिसाब से अगर बात करें यहां पर kuns को लेके तो ऐसा बोल नहीं सकते लेकिन एक ही यहां पर मुझे kuns लगा कि यह जो bluetooth speaker है वहां पर आपको aux input नहीं मिलता है तो आप aux से यहां पर play नहीं कर सकते हो तो भाई of course आप इसे purchase कर सकते हो और हाँ purchase link जो है मिल जाएगर वीडियो description में नीचे आज की वीडियो बस इतना ही, thanks for watching, have a nice day